अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारा आज का टॉपिक ये है, जब हम एडल्ट बर्ड्स का पेयर लेकर आते हैं और उन्हें लाकर केज में छोड़ देते हैं, फिर हम ब्रीडिंग का इंतज़ार करते हैं, लेकिन हमारे बर्ड्स का मेल मेटिंग के लिए रेडी हो जाता है लेकिन फीमेल रेडी नहीं होती है। फीमेल रेडी होने में टाइम लेती है लेकिन मेल प्रॉपर मेटिंग करना चाहता है। तो इस कंडीशन में हमें क्या करना चाहिए, तो आज की वीडियो में इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे और समझाने की कोशिश करूँगा कि आखिर ऐसा क्यों होता है। तो आपने वीडियो को पूरा ज़रूर देखना है। तो भी शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो दोस्तों, आप किसी भी किस्म के बर्ड्स लाकर रखते हैं, चाहे वो बजीस हो, लवबर्ड्स हो, कॉकटेल हो और चाहे वो फिंचिस हो, तो देखा ये जाता है जो मेल होते हैं वो बहुत जल्दी एडजस्ट हो जाते हैं, लेकिन फीमेल हमेशा टाइम लेती है, सारे माहौल को चेक करती है और चेक करने के बाद जब उनको ये फील होने लगता है कि हम यहाँ पर सेफ हैं, हमें यहाँ कोई ख़तरा नहीं है, तब उनका ध्यान ब्रीडिंग की तरफ जाता है। और ऐसा भी होता है कि जब बर्ड्स को मुकम्मल प्राइवेसी ना मिले, यानी बर्ड्स का केज ऐसी जगह है जहाँ लोगों का आना जाना ज़्यादा है, या घर में बच्चे वगैरह केज के पास बहुत ज़्यादा जाते हैं या कोई जानवर वगैरह केज के पास आते हैं, तो ऐसे में बर्ड्स डिस्टर्ब हो जाते हैं, डर जाते हैं, जिसकी वजह से भी फीमेल मेटिंग के लिए रेडी नहीं होती है। बर्ड्स के फीमेल की मेटिंग ना करने की बहुत सारी वजूहात होती हैं और एक वजह ये भी होती है कि फ़ीमेल की एज कम है, यानी फीमेल की एज ब्रीड के काबिल नहीं होती है। अगर हम बजीज पैरेट्स की बात करें तो छः से सात महीने की एज में ब्रीडिंग के काबिल हो जाते हैं। और एक रीज़न ये भी होता है कि मेल की एज फीमेल से छोटी होती है, जिसकी वजह से भी फीमेल मेल को मेटिंग करने नहीं देती और फीमेल उसे मारकर हटा देती है। और एक वजह ये भी होती है जब हम केज को हिलाते हैं, यानी कभी केज को उठाकर कहीं और रख दिया और कभी उठाकर कहीं और रख दिया, इस तरह से भी बर्ड्स कभी भी ब्रीडिंग की तरफ नहीं आते हैं। तो आपको चाहिए जहां एक बार केज को रख दिया तो आपने केज को नहीं हिलाना और बर्ड्स को मुकम्मल प्राइवेसी दें, केज के पास ज़्यादा ना जाएं और इस बात का भी ख्याल रखें कि केज के पास कोई जानवर वगैरह या बच्चे वगैरह ना जाएँ और उनको आप अच्छा इन्वायरमेंट दें। जैसा कि आपको पता है ब्रीडिंग सीज़न चल रहा है, अगर आप मार्केट से एडल्ट पेयर लेकर आते हैं तो उनको एक केज में छोड़ दें, वो तकरीबन पच्चीस से तीस दिन के बाद उन्हें मटकी लगाएं, क्योंकि इस दौरान वो माहौल में भी एडजस्ट हो जाएंगे और पेयर भी लगा लेंगे। और जब आप देखेंगे पेयर लग चुका है तो फिर आप उन्हें मटकी प्रोवाइड करें और जब फीमेल मटकी को सिलेक्ट कर लेगी तो वो मैटिंग के लिए रेडी हो जाएगी और आपके पास ब्रीडिंग शुरू हो जाएगी। लेकिन आपने एक बात का लाजमी ख्याल रखना है कि आपने मटकी और स्टिक मजबूती से लगानी है, क्योंकि जब स्टिक सही तरह नहीं लगी होगी तो बर्ड्स उस पर सही तरह से मैटिंग नहीं कर सकेंगे और जब मटकी सही तरह नहीं लगी होगी तो फीमेल मटकी के अंदर नहीं जाएगी और वो डर जाएगी। इस तरह आपके पास ब्रीडिंग इम्पॉसिबल हो जाएगी। और अगर इन सब चीज़ों के बाद फीमेल मैटिंग के लिए रेडी है और मेल रेडी नहीं है, हालांकि मेल की एज भी पूरी है, केज भी सही जगह रखा है, स्टिक और मटकी भी सही तरह लगी है, तो फिर ऐसे मेल में कोई ना कोई प्रॉब्लम हो सकती है। मेरा मशवरा है कि आप ऐसे मेल को चेंज कर लें। तो दोस्तों, ये सारे पॉइंट को आपने फॉलो करना है, इन सब चीज़ों का ख्याल रखेंगे तो आपके बर्ड्स भी मैटिंग स्टार्ट कर देंगे और आपके पास भी ब्रीडिंग आना स्टार्ट हो जाएगी। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। अपने बर्ड्स की केयर करें, उनकी डाइट का ख्याल रखें और उन्हें लाजमी सॉफ्ट फूड दें और मिक्सड दें। तो दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।